नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले मुख्य समाचार। चुनाव आयोग ने राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों को प्रचार में सुरक्षा बलों की गतिविधियों का उल्लेख करने से फिर मना किया। निर्वाचन आयोग ने कांग्रेस की न्यूनतम आय गारंटी योजना को लेकर नीति आयोग के उपाध्यक्ष की टिप्पणी को आचार संहिता का उल्लंघन माना। यूपीएससी में सिविल सेवा परीक्षा के परिणाम घोषित किए। महिलाओं में भोपाल की सृष्टि देशमुख ने देश में टॉप किया। नव संवत्सर आज, देवी की भक्ति का पर्व चैत्र नवरात्र भी शुरू। और राजधानी भोपाल और आसपास के क्षेत्रों में कल तेज आंधी चली, कई पेड़ टूटे, कई स्थानों पर हुई हल्की बारिश। अब समाचार विस्तार से। निर्वाचन आयोग ने राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार में सुरक्षा बलों की गतिविधियों के उल्लेख के खिलाफ फिर आगाह किया है। आयोग ने सभी राजनीतिक दलों के प्रमुखों को लोकसभा चुनाव के दौरान आचार संहिता उल्लंघन संबंधी परामर्श जारी किया है। आयोग ने कहा है कि चुनाव प्रचार जाति और सांप्रदायिक भावना के आधार पर नहीं होना चाहिए। मतभेद या नफरत को बढ़ावा देने वाली गतिविधियों से बचना चाहिए। परामर्श में निर्वाचन आयोग ने कहा कि भाषणों या पोस्टरों में मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर, गुरुद्वारा और किसी भी उपासना स्थल का इस्तेमाल चुनाव प्रचार के लिए नहीं होना चाहिए। निर्वाचन आयोग ने कांग्रेस की न्यूनतम आय गारंटी योजना को लेकर नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार की टिप्पणियों पर अप्रसन्नता व्यक्त की है। निर्वाचन आयोग ने आदेश में श्री कुमार की टिप्पणियों को आचार संहिता का उल्लंघन बताया है। आदेश में यह भी आशा की गई है कि भविष्य में श्री कुमार संयम रखेंगे। श्री कुमार ने कांग्रेस की इस योजना के वायदे को वोट बैंक की राजनीति बताते हुए कहा था कि इससे देश की अर्थव्यवस्था लड़खड़ा जाएगी। निर्वाचन आयोग ने कहा कि आदर्श आचार संहिता के तहत सभी सरकारी अधिकारियों से अपेक्षा की जाती है कि वे निर्वाचन प्रक्रिया की शुचिता सुनिश्चित करें। आयोग ने यह भी कहा कि न केवल सरकारी अधिकारियों को निष्पक्ष होना चाहिए, बल्कि उन्हें सार्वजनिक तौर पर ऐसी टिप्पणियों से बचना चाहिए। भोपाल में कल नोडल अधिकारियों की बैठक मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वी एल कांताराव की अध्यक्षता में आयोजित की गई। बैठक में पुलिस विभाग के नोडल अधिकारी पुलिस महानिरीक्षक अनंत कुमार सिंह ने बताया कि पुलिस की सभी टीमें कार्यरत हैं। सात सौ अट्ठासी उड़नदस्ता, सात सौ अंठानवे स्थैतिक निगरानी दल व 400 से अधिक वीडियो निगरानी टीमें कार्य कर रही है। छिंदवाड़ा ज़िले में लोकसभा के साथ विधानसभा उपचुनाव होने के चलते निर्धारित से अधिक पुलिस टीमें लगाई गई हैं। नोडल अधिकारी रेलवे ने बताया कि दो सौ तिरानवे टीमें गठित की गई हैं।
उनतीस अप्रैल को होने वाले देश के चौथे और प्रदेश के प्रथम चरण के चुनाव के लिए नामांकन का सिलसिला जारी है। शहडोल, अनूपपुर लोकसभा क्षेत्र के लिए कल तीन नामांकन दाखिल किए गए। कांग्रेस प्रत्याशी प्रमिला सिंह, निर्दलीय प्रत्याशी मन्ना सिंह और सीपीआई से केश कलिकोल ने अपना नामांकन दाखिल किया। वहीं भाजपा प्रत्याशी हिमाद्री सिंह 8 अप्रैल को अपना नामांकन दाखिल कर सकती हैं। नामांकन दाखिल करने की अंतिम तारीख 9 अप्रैल है। आकाशवाणी भोपाल अपने श्रोताओं तक लोकसभा चुनाव से संबंधित खबरों को तुरंत पहुँचाने के लिए विशेष चुनाव बुलेटिनों का प्रसारण कर रहा है। यह समाचार बुलेटिन कल से शुरू हो गए हैं, जो मतगणना तक सतत रूप से जारी रहेंगे। यह विशेष चुनाव समाचार दिन में ग्यारह पचपन से बारह बजे और शाम पाँच बजकर पाँच से पाँच दस बजे तक प्रसारित होंगे। साथ ही लोकसभा चुनाव के विभिन्न पहलुओं की बारीकी से पड़ताल के लिए प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल, आपका वोट आपकी सरकार नामक कार्यक्रम के ज़रिए परिचर्चा, लाइव प्रसारण और विषय विशेषज्ञों से बातचीत कर सम्यक विश्लेषण भी प्रसारित करेगा। लोकसभा चुनाव से संबंधित विशेष कार्यक्रम आपका वोट आपकी सरकार नौ, छह, सोलह, तेईस और तीस अप्रैल तथा तीन, सात, नौ, चौदह और पंद्रह मई की रात आठ बजे से आठ बजकर पंद्रह मिनट तक प्रसारित होंगे। यह समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। यह समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं। संघ लोक सेवा आयोग ने सिविल सेवा परीक्षा 2018 के अंतिम परिणाम घोषित कर दिए हैं। कुल सात सौ उनसठ उम्मीदवारों में से 577 पुरुष और एक सौ बयासी महिला उम्मीदवारों के नामों को आयोग ने विभिन्न सेवाओं में नियुक्ति के लिए संस्तुति दे दी है। 36 दिव्यांगजनों की भी आयोग ने स्वीकृति दी है। आईआईटी बम्बई के बीटेक स्नातक कनिष्क कटारिया ने परीक्षा में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है। अक्षत जैन दूसरे, जबकि जुनैद अहमद तीसरे स्थान पर रहे। भोपाल की केमिकल इंजीनियर सृष्टि जयंत देशमुख महिला उम्मीदवारों में पहले स्थान पर हैं और वरिष्ठता सूची में उनका पांचवा स्थान है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने अपनी सफलता का श्रेय परिजनों और मित्रों को दिया।
हर रोज़ कंसिस्टेंटली पढ़ाई करना पाँच से छः घंटे देना हर रोज़ डिसिप्लिन के साथ और खुद पे एक भरोसा रखना कि हाँ हम कर सकते हैं और लिस्ट में आ सकते हैं। तो वो भरोसा मेरे ख्याल से बहुत I think fifty से सिक्सटी परसेंट वही काम कर जाता है। बहुत सारे लोग हैं, मेरे मम्मी पापा सबसे पहले जिन्होंने हमेशा सपोर्ट किया, जो भी प्रॉब्लम्स आई हमेशा मोटिवेट किया। मेरे कुछ खास फ्रेंड्स हैं जिन्होंने, जिनसे मैं कनेक्टेड रही और कभी भी दिक्कत होती थी मुझे हमेशा विश्वास दिलाते थे कि मैं कर पाऊँगी। और मेरे भाई, फैमिली मेम्बर्स और जो भी टीचर्स मेंटोर्स रहे हैं जिनकी मैंने टेस्ट सीरीज़ ली या जो भी जिनसे पढ़ा, वो भी उन, उनको भी मैं श्रेय देना चाहूँगी।
खरगोन की गरिमा अग्रवाल का चयन भारतीय प्रशासनिक सेवा के लिए हुआ है। उन्होंने यूपीएससी में अखिल भारतीय स्तर पर चालीसवीं रैंक हासिल की है। खरगोन से हमारे संवाददाता ने बताया है कि परिणाम आने के बाद गरिमा के घरवालों के साथ ही शहर के लोगों में भी काफ़ी खुशी है। प्रदेश में आज शक्ति की आराधना का पर्व चैत्र नवरात्र श्रद्धा और भक्ति के साथ मनाया जा रहा है। सभी देवी मंदिरों में सुबह से ही दर्शनों के लिए श्रद्धालुओं का तांता लगा हुआ है। वहीं पवित्र नदियों के घाट पर लोगों ने स्नान और पूजा अर्चना की। आज से भारतीय नववर्ष शुरू हुआ है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इस अवसर पर लोगों को बधाई दी है। अपने संदेश में श्री कोविंद ने कहा कि ये त्योहार नए वर्ष, गर्मी की शुरुआत, खुशहाली और संपन्नता के प्रतीक हैं। उन्होंने आशा व्यक्त की कि इन त्योहारों से सभी के जीवन में खुशहाली और संपन्नता आएगी। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने भी गुड़ी पड़वा और चेटीचांद पर्व पर प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। सतना से हमारे संवाददाता ने बताया है कि ज़िले के मेहर स्थित माँ शारदा के मंदिर में सुबह से ही श्रद्धालुओं के पहुँचने का सिलसिला जारी है। यहाँ प्रशासन ने भी सुरक्षा के पुख्ता इंतज़ाम किए हैं।
सतना जिले की माँ शारदा की नगरी मैहर में आज से चैत्र नवरात्रि मेला प्रारंभ हो गया। इस मेले में देश के कोने कोने से हजारों की संख्या में आज सुबह से ही श्रद्धालु पहुंचकर माँ शारदा देवी के दर्शन लाभ ले रहे हैं। बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा के लिए जिला प्रशासन ने पुख्ता इंतजाम किए हैं। रेल प्रशासन ने मैहर स्टेशन पर अतिरिक्त बयालीस जोड़ी यात्री ट्रेनों का दो मिनट का अस्थायी स्टॉपेज रखने का निर्णय लिया है। वहीं स्टेशन पर अतिरिक्त टिकट खिड़कियाँ, शौचालय, पेयजल, प्राथमिक उपचार, पार्किंग सहित बड़ी संख्या में पुलिस जवानों को भी तैनात किया है। वहीं मंदिर परिसर में जगह जगह सीसीटीवी कैमरे और मेटल डिटेक्टर लगाकर पुलिस जवानों को तैनात किया गया है और मंदिर पहाड़ी के नीचे कंट्रोल रूम स्थापित कर सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से हर श्रद्धालुओं की गतिविधियों पर नजर रखी जा रही है। प्रादेशिक समाचार के लिए सतना के मैहर से मैं लाल बहादुर तिवारी।
वहीं शाजापुर में राज राजेश्वरी मंदिर प्रांगण में आज से पंद्रह दिन तक चलने वाला पारंपरिक मेला शुरू हो रहा है। ज़िले में नववर्ष अभिनंदन के भी कई जगह कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। आईपीएल में कल कोलकाता नाइट राइडर्स ने मेजबान रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को पाँच विकेट से हरा दिया। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने पहले खेलते हुए निर्धारित 20 ओवर में तीन विकेट पर 205 रन बनाए। विराट कोहली और एबी डिविलियर्स ने मिलकर 108 रन जोड़े। कोलकाता नाइट राइडर्स ने जीत के लिए 206 रन 20वें ओवर में पाँच गेंद रहते बना लिए।
रसेल ने तेरह गेंद पर 48 रन बनाए, जबकि क्रिस लिन ने तिरतालीस रन का योगदान दिया। कोलकाता की टीम ने अब तक खेले गए मैच में चार में से तीन जीत लिए हैं, जबकि बेंगलोर की टीम को लगातार पाँच मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। आज चेन्नई सुपर किंग्स का मुकाबला किंग्स इलेवन पंजाब से चेन्नई में शाम चार बजे से, जबकि सनराइजर्स हैदराबाद का मुंबई इंडियंस का सामना हैदराबाद में रात आठ बजे से होगा। राजधानी भोपाल के मौसम का मिजाज कल बार बार बदला। सुबह धूप खिली, दोपहर में बादल छाए तो वहीं शाम को धूल भरी आंधी चली और इसके बाद हल्की बूंदाबांदी हुई। अंधड़ से शहर के कई इलाकों में पेड़ गिर गए, इससे क्षेत्रों में बिजली गुल हो गई। ऐसे में लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। कल भोपाल में दिन का तापमान इस सीज़न का सर्वाधिक इकतालीस दशमलव तीन डिग्री दर्ज किया गया। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो आज भी बादल छाने, धूल भरी आंधी चलने के साथ हल्की बूंदाबांदी के आसार हैं। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक पी के साहा ने बताया कि उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश के ऊपर एक चक्रवात बना हुआ है। इसके अलावा पूर्वी राजस्थान से उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश तक एक द्रोणिका बनी हुई है। इस कारण आसमान में बादल छाए हैं। यही वजह है कि राजधानी समेत आसपास के इलाकों में बूंदाबांदी की स्थिति भी बन रही है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। चुनाव आयोग ने राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों को प्रचार में सुरक्षा बलों की गतिविधियों का उल्लेख करने से फिर मना किया। निर्वाचन आयोग ने कांग्रेस की न्यूनतम आय गारंटी योजना को लेकर नीति आयोग के उपाध्यक्ष की टिप्पणी को आचार संहिता का उल्लंघन माना। यूपीएससी में सिविल सेवा परीक्षा के परिणाम घोषित किए। महिलाओं में भोपाल की सृष्टि देशमुख ने देश में टॉप किया। नव संवत्सर आज देवी की भक्ति का पर्व चैत्र नवरात्र भी शुरू। और राजधानी भोपाल और आसपास के क्षेत्रों में कल तेज आंधी चली, कई पेड़ टूटे, कई स्थानों पर हुई हल्की बारिश। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का यह बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।